गुड मॉर्निंग। चलिए आज हम लोग हम जानेंगे कि अपना हम कैलकुलेशन स्पीड को कैसे बढ़ा सकते हैं, कैलकुलेशन स्पीड हम अच्छी कैसे कर सकते हैं, उसी के बारे में आज हम जानेंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिसकी कैलकुलेशन अच्छी नहीं होती है, वे अपना कैलकुलेशन करने में बहुत ज़्यादा समय लगाते हैं। उसी के बारे में हम अपने कैलकुलेशन को ईजी करने के बारे में जानेंगे, कैसे कर सकते हैं ईजी। ऐसा बहुत सारा होता है, जैसे हम कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बैठते हैं, वहाँ पे हम लोगों का क्या होता है, ज़्यादा समय लग जाता है किसी भी क्वेश्चन को हल करने में, सॉल्व करने में ज़्यादा समय लगता है। उसी के बारे में जानेंगे कि हम अपने कैलकुलेशन स्पीड अच्छी कैसे कर सकते हैं, उसको कैसे स्पीड कर सकते हैं। तो उसी के बारे में आज जानेंगे स्क्वायर के बारे में। Square two digit, three digit, one से लेके नाइन्टी नाइन तक, नाइन्टी नाइन से लेके ninety nine, one one hundred से लेके नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक तक के हम स्क्वायर के बारे में जानेंगे, कैसे हम उसको इजीली इजीली हल कर सकते हैं, इजीली सॉल्व कैसे कर सकते हैं, उसी के बारे में आज हम लोग जानेंगे। चलिए मान लीजिए कोई भी संख्या दो डिजिट संख्या है, दो अंकों की संख्या कोई भी मान लीजिए, जैसे हो गया हमारा ट्वेल्व, ट्वेल्व का हम स्क्वायर कैसे निकालेंगे, ट्वेल्व का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे। तो इसमें करना कुछ नहीं, इजी है, मैं इजी स्टेप बताने वाला हूँ जिससे आप इजी बताने वाला हूँ जिससे आप आसानी से हल कर सकते हैं। जैसे ट्वेल्व है तो ट्वेल्व का ट्वेल्व का स्क्वायर है तो हम क्या करेंगे, इसमें वन टू जा, तो ट्वेल्व का स्क्वायर है तो टू टू जा होता है, हम दो घर में इसको बांट लेंगे, टू का हो जाएगा यहाँ पे क्या फोर, फोर है या वन से का स्क्वायर हो जाता है वन। यहाँ पे हमेशा क्या होना चाहिए, डबल अंक होना चाहिए, एक अंक हम यहाँ पे कभी भी नहीं रख सकते, डबल अंक होना चाहिए वन। अब क्या करेंगे, वन से टू में या टू से टू में, वन टू जा टू, टू टू जा फोर, तो फोर को हम एक अंक छोड़ के हमेशा यहाँ पे लिखेंगे, तो यहाँ हो जाएगा फोर का फोर, फोर का फोर, तो इसका आंसर हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। चलिए आगे हम जानते हैं, कोई दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे। इसी प्रकार हम और भी आगे जानेंगे जिसके अंत में वह कोई वह नंबर जिसके अंत में क्या हो फाइव हो, उसका स्क्वायर हम कैसे निकाल सकते हैं, उसी के बारे में। जैसे ट्वेंटी फाइव है तो फाइव का दो, पहले सबसे पहले क्या करेंगे, इसको दो घर में बांट लेंगे, तो ट्वेंटी फाइव है तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर। अब क्या करेंगे, टू से फाइव में अब फाइव से टू में गुना करेंगे, तो टू फाइव जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, तो एक इधर लिख लेंगे एक इधर लिख लेंगे, तो फाइव टू और four two six, six hundred twenty five. उसी प्रकार चलिए हम आगे कुछ जानते हैं, जैसे हो गया sixty, sixty four, sixty four का हम स्क्वायर कैसे निकालेंगे। आप लोग भी अपना कॉपी कॉपी निकाल लीजिए, पेन निकाल लीजिए, देखिए हल कीजिए कैसे निकलता है। सिक्सटी फोर है तो सिक्सटी फोर का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे, तो सिक्सटी फोर है तो सबसे पहले दो घर में बांट लेंगे, फोर का स्क्वायर होता है क्या सिक्सटीन, और सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स। अब क्या करेंगे, सिक्स से फोर में या फोर से टू में, सिक्स से फोर में, फोर से टू में, तो सिक्स फोर जा हो जाएगा twenty four, twenty four to जा फोर्टी एट, तो फोर को इधर लिख लेंगे, एट को इधर लिख, अब इसको कीजिए six eight one nine, six four हो गया zero three one four hundred Four thousand ninety six आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार चलिए कुछ आगे भी हम लोग जानते हैं, 2 Digit से लेकर 101 से लेकर 99 तक के हम कुछ एक्स्ट्रा जानेंगे। जैसे देख लीजिए, कोई भी मान लीजिए जैसे हमारा 93 है, 93 का स्क्वायर क्या होगा, 93 है, 93 का स्क्वायर क्या होगा। जैसे सबसे पहले दो घर में हम जानते हैं इसको दो घर में बांटना है, दो घर में बांटेंगे, थ्री थ्री जा हो जाएगा हमारा नाइन, इधर हो जाएगा नाइन का स्क्वायर हो जाएगा एट्टी वन। इधर क्या हम लोग जानते हैं, इधर हमेशा दो अंक होना चाहिए, दो अंक होना चाहिए, अगर नहीं है तो हम जीरो लगा देंगे। तो एट्टी वन है तो अब यहाँ गुना करेंगे नाइन से थ्री में, थ्री से टू में, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और twenty seven, twenty seven to जा फिफ्टी फोर, तो फाइव को इधर लिखेंगे, फोर को इधर लिखेंगे, nine four five one six eight का एट आपका हो जाएगा eight thousand six hundred forty nine right answer. उसी पर चलिए नाइन्टी सिक्स है, नाइन्टी सिक्स का आप लोग करके देखिए, बताइए कैसे होगा। नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे, निकाल के बताइए, कमेंट कीजिए आप। नाइन्टी सिक्स है तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम सिक्स है नाइन्टी सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स और नाइन का स्क्वायर होता है एट्टी वन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। अब क्या करेंगे, नाइन से सिक्स में और सिक्स से टू में, तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर और फिफ्टी फोर टू जा, फिफ्टी फोर टू जा वन हंड्रेड एट, तो वन हंड्रेड एट। चलिए सिक्स का सिक्स वो एट थ्री एलेवन का वन कैरी हो गया वन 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 टू एक nine, nine thousand two hundred ninety six, nine thousand two hundred sixteen आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार चलिए फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का आप लोग करके देखिए, फोर्टी नाइन का स्क्वायर कीजिए, फोर्टी नाइन का कीजिए जल्द फास्ट। फोर्टी नाइन का क्या होगा, सबसे पहले फोर्टी नाइन को इसको दो घर में बांटेंगे, नाइन का होता है स्क्वायर एट्टी वन, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन। अब क्या करना है आगे का स्टेप, फोर से नाइन में, नाइन से टू में, फोर नाइन जा thirty six, thirty six to जा सेवेंटी टू, तो सेवन को इधर लिखना है, टू को इधर लिखना है। एक बात याद रखिए, इधर हमेशा क्या अंक होना चाहिए, दो अंक होना चाहिए। अगर एक अंक है तो हम क्या करेंगे, एक जीरो, पहले एक जीरो लगा देंगे। चलिए इसको ऐड करते हैं, तो वन का one eight two zero, eight two ten, ten का zero carry one, six seven हो गया थर्टीन, थर्टीन वन फोर्टीन का फोर बचा वन, तो यहाँ हो जाए one one two, two thousand four hundred one हो जाएगा आपका राइट आंसर। उसी प्रकार चलिए देखिए आगे समझते हैं, नाइन्टी नाइन, 99 का स्क्वायर क्या होगा? चलिए आप लोग कीजिए, 99 का स्क्वायर क्या होगा? चलिए 99 सबसे पहले क्या करना है, दो घर में बांटना है। नाइन नाइन जा हो जाएगा एट्टी वन, नाइन से क्या करेंगे, नाइन नाइन जा हो जाएगा एट्टी वन, नाइन नाइन जा एट्टी वन, नाइन नाइन जा एट्टी वन। अब क्या करना है, इसका अगला स्टेप नाइन से नाइन में, नाइन और नाइन से टू में, नाइन नाइन जा eighty one, eighty one two जा होता है one hundred sixty two, one से वन का वन, आठ two eight two ten, ten का zero carry one, six one seven और one eight eight one nine, nine thousand eight hundred one आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार चलिए आगे जानते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन का स्क्वायर क्या होगा, सेवेंटी सेवन का स्क्वायर क्या होगा, चलिए आप लोग कीजिए। सेवेंटी सेवन का स्क्वायर क्या होगा, हम्म। चलिए जानते हैं। सेवन है तो क्या करेंगे, डबल घर एक घर बनाएंगे। सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन। अब क्या करना है, अगला स्टेप सेवन से सेवन में, सेवन से टू में, सेवन से सेवन में, सेवन से टू में, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, अब फोर्टी नाइन टू जा होता है फोर्टी नाइन टू जा नाइन्टी एट, नाइन्टी इधर एट इधर, नाइन का नाइन, एट फोर ट्वेल्व का two carry one, nine nine eight एक नाइनटीन एक नाइनटीन का nine carry one, four आ carry one five, fifty nine twenty nine आपका राइट आंसर हो जाएगा। Five hundred nine hundred five thousand nine hundred twenty nine आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार चलिए कुछ आगे जानते हैं। अब चलते हैं क्या 3 Digit पे, 3 Digit पे चलते हैं। 3 Digit में जैसे हम जानते हैं one hundred one, one, one hundred, one hundred से लेके नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक का जानेंगे। जैसे स्क्वायर, स्क्वायर होता है जैसे हो गया 2 Digit का हो गया 2 Digit, एक हो गया 3 Digit, 2 Digit और 3 Digit का। जैसे कोई मानते हैं जैसे हो गया 104, 104 का स्क्वायर क्या होगा, 3 Digit का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे, 104 का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे। चलिए इसको भी क्या करना है, डबल घर में घर बना लेना है, डबल घर बनाना। सबसे पहले हम इसमें क्या देखना है कि 104 है, 104 जो है किसके नज़दीक में है, तो आप लोग कहोगे कि 100 के नज़दीक में है, तो 100 के नज़दीक में है तो इसमें हमको बेस मानना पड़ेगा। तो इसका जो बेस हो जाएगा, बेस हो जाएगा इसका 100, बेस क्या हो जाएगा 100। तो बेस जो हमेशा होता है क्या 50 के मल्टीपल में होता है, 50 के 50 हो गया, 100 हो गया, 150 हो गया, 200 हो गया, 250 हो गया। जो क्या होगा, बेस होगा हमेशा 50 के मल्टीपल में होगा।
तो जैसे 104 है 104 जो है किसके नज़दीक में है? 100 के। तो इधर सबसे पहले फोर है तो फोर फोर जा हो जाएगा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन। उसके बाद 104, 104 के में क्या करना, 104 100 से कितना अधिक है तो फोर। तो एक बार क्या करेंगे 104 जो है स्क्वायर, ये फोर से 100 से कितना अधिक है तो एक बार प्लस फोर करेंगे, एक बार माइनस, एक बार माइनस फोर करेंगे, एक बार प्लस फोर, एक बार माइनस फोर। तो 104 में क्या करेंगे, 104 में इधर हो गया आपका कितना हो गया 16, 104 में वन फोर ऐड करेंगे तो 108, और 104 में से एक बार फोर माइनस करेंगे तो हो जाएगा 100। हमेशा इसमें याद रखना है तो हमको डिवाइड किससे करना है तो 100 से डिवाइड करना है। हमेशा जो डिवाइड होगा वो क्या होगा 100 से ही होगा, लेकिन उसका जो मल्टीपल हो कितना भी हो, बेस कितना भी उससे मतलब नहीं है, हमेशा डिवाइड किससे होगा 100 से। तो 100 से क्या करेंगे इसको से 100 से 100 खत्म, बचा इधर कितना 108 और 16, 108 और 16, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। यही आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर। चलिए आगे कुछ जानते हैं। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए हमारा है two two hundred sixteen, two hundred sixteen का स्क्वायर क्या होगा आप लोग करके बताइए। टू हंड्रेड सिक्सटीन का स्क्वायर क्या होगा। उसी प्रकार हम आगे जानेंगे 999 तक। पहले बताइए 216 का राइट आंसर क्या होगा। सबसे पहले हम लोग जानते हैं इसको क्या करना है, दो घर में बांटना है। 216 जो है किसके नज़दीक में है तो बेस हमारा हो जाएगा क्या 200, डिवाइड होगा 100 से ही, लेकिन इसका जो बेस हो जाएगा, बेस क्या हो जाएगा 200। 200 से कितना अधिक है 16, 200 से कितना अधिक है तो एक बार क्या करना है प्लस 16 करना है, एक बार माइनस 16 करना है। 216 में 16 ऐड करेंगे तो हमारे पहले 16 है तो 16 का क्या करना है 216, तो 16 का स्क्वायर क्या होता है, चलिए आप लोग बताइए 16 का स्क्वायर क्या होता है। चलिए 16 का स्क्वायर, 16 का स्क्वायर क्या होगा, इसको दो घर में बांटना है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, वन का स्क्वायर वन। अब क्या करना, वन से सिक्स में, सिक्स से टू में, वन सिक्स जा सिक्स, सिक्स टू जा टू इजी स्टेप है। Six three two five two hundred fifty six होता है, तो टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स को हम इधर लिख देंगे, सिक्सटीन का square two hundred fifty six, two hundred sixteen में सिक्सटीन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड सिक्सटीन में sixty, two hundred thirty two हो जाएगा, टू हंड्रेड थर्टी टू। अब मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कितना होगा, टू हंड्रेड सिक्सटीन में से सिक्सटीन डिवाइड कर माइनस करेंगे तो कितना होगा टू हंड्रेड। हमेशा डिवाइड करना है हंड्रेड से, हमेशा डिवाइड किससे करना है हंड्रेड से। हंड्रेड से काटेंगे तो हो जाएगा ये कितना से टू से, हंड्रेड से टू टू जा हंड्रेड टू जा टू हंड्रेड। अब क्या करना है टू हंड्रेड थर्टी टू से टू में मल्टीप्लाई कर देना है, टू हंड्रेड थर्टी टू से टू में मल्टीप्लाई कर देना। टू हंड्रेड थर्टी टू से ट्वेंटी टू टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटी फोर, इधर का हो गया टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। हमेशा इधर दो अंक होना चाहिए, एक ज़्यादा दो ज़्यादा है तो दो इधर ऐड हो जाएगा, तो टू हंड्रेड सिक्सटी फोर है तो टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स और फिफ्टी सिक्स, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे आपको देते हैं, घर से थ्री हंड्रेड फाइव है, थ्री हंड्रेड फाइव का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे आप लोग बताइए। थ्री हंड्रेड फाइव का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे, जल्दी निकालिए। Three hundred five, three hundred five का स्क्वायर कैसे निकालेंगे? इसीलिए मैं इजी स्टेप बता रहा हूँ जिससे आपको परेशानी ना हो। जैसे थ्री हंड्रेड फाइव है तो थ्री हंड्रेड फाइव किसके नज़दीक है, थ्री हंड्रेड के, तो हमारा बेस हो जाएगा थ्री हंड्रेड, बेस हो जाएगा थ्री हंड्रेड। थ्री हंड्रेड से कितना अधिक है, पल तो कहोगे पाँच अधिक है, तो एक बार प्लस फाइव करना है, एक बार माइनस फाइव करना है, एक बार प्लस फाइव एक बार माइनस फाइव, तो थ्री फाइव फाइव जा हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा twenty five. Three hundred five में फाइव ऐड करेंगे तो three hundred ten, three hundred five में से फाइव माइनस करेंगे तो हो जाएगा थ्री हंड्रेड। अब इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना है कितना से, हंड्रेड से। हंड्रेड से थ्री हंड्रेड को काटेंगे तो थ्री, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री हंड्रेड टेन थ्री जा हो जाएगा नाइन हंड्रेड थर्टी और ट्वेंटी फाइव, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप समझते रहिए। उसके बाद चलिए मान लीजिए आप फोर पर चलते हैं तो फोर हंड्रेड टेन है, फोर हंड्रेड टेन का स्क्वायर क्या होगा, फोर हंड्रेड टेन का स्क्वायर क्या होगा आप लोग निकालिए। फोर हंड्रेड टेन का स्क्वायर क्या होगा, जल्दी फास्ट, थोड़ा देर आप मेरे साथ रहिए, आपकी कैलकुलेशन स्पीड अच्छी हो जाएगी। फोर हंड्रेड टेन है तो आप फोर हंड्रेड टेन जो है किसके नज़दीक है, तो फोर हंड्रेड के, तो हमारा बेस क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड। जो जो हमारा क्या होगा बेस जो होगा वो हमेशा फिफ्टी के मल्टीपल में होगा, जैसे fifty, one hundred, one hundred fifty, two hundred, two hundred fifty, fifty का हमेशा फिफ्टी के ही मल्टीपल में रहेगा। जैसे फोर हंड्रेड टेन है तो किस सबसे पहले क्या करेंगे टेन, फोर हंड्रेड टेन जो है फोर हंड्रेड से कितना अधिक है तो टेन अधिक है, तो एक बार प्लस टेन एक बार माइनस टेन, टेन टेन जा वन हंड्रेड हो जाएगा आपका, वन हंड्रेड हो जाएगा। अब इधर क्या करना, फोर हंड्रेड टेन में एक बार टेन ऐड करेंगे तो four hundred twenty multiply four hundred ten में एक बार टेन माइनस करेंगे तो हो जाएगा हमारा फोर हंड्रेड। नीचे में हमेशा डिवाइड करना है हंड्रेड से, हमेशा डिवाइड हंड्रेड से करना है, हंड्रेड से काटे फोर हंड्रेड को तो होगा फोर। अब क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी से फोर में डिवाइड किए तो कितना हो जाएगा, फोर हंड्रेड ट्वेंटी से फोर में तो सिक्सटीन हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, इधर बचा वन हंड्रेड, वन हंड्रेड। अब क्या करना है, इधर हमेशा दो अंक, ये जानना है कि हमेशा इधर दो अंक होना चाहिए, एक ज़्यादा है तो इधर ऐड हो जाएगा। तो सोलह सिक्सटीन एट्टी है तो सिक्सटीन एट्टी वन हो जाएगा, इधर डबल जीरो का डबल जीरो, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे जानते हैं, जैसे मान लीजिए फोर हंड्रेड टेन है तो five hundred fifteen, five hundred fifteen का स्क्वायर क्या होगा आप लोग बताइए। फाइव हंड्रेड फिफ्टीन का स्क्वायर क्या होगा, जल्दी फास्ट फास्ट। चलिए जानते हैं, four hundred five hundred five जो है किसके नज़दीक में है, तो फाइव फाइव हंड्रेड के नज़दीक में, फाइव हंड्रेड के नज़दीक में है। उसी फाइव हंड्रेड फाइव तो क्या है फिफ्टीन, फाइव हंड्रेड से कितना ज़्यादा है तो फिफ्टीन ज़्यादा है, तो एक बार प्लस फिफ्टीन एक बार माइनस फिफ्टीन करना, यही करना, करना कुछ नहीं। उसके बाद फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होता है, फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होता है, फिफ्टीन का स्क्वायर होता है two hundred twenty five, two hundred twenty five. उसके बाद फाइव हंड्रेड फाइव फिफ्टीन में क्या करेंगे, फिफ्टीन ऐड करेंगे तो five hundred thirty multiply five hundred fifty में से एक बार फिफ्टीन को माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा फाइव हंड्रेड। अब बट्टे में हमेशा डिवाइड करना है, हंड्रेड का डिवाइड देना है। हंड्रेड से क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा हमारा फाइव, हंड्रेड से फिर फाइव हंड्रेड को डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा फाइव। अब क्या करना है, फाइव हंड्रेड थर्टी से फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या होगा, फाइव हंड्रेड थर्टी से फाइव हंड्रेड में डिवाइड करेंगे तो क्या होगा two thousand six hundred eighty हो जाएगा। क्या हो जाएगा two thousand six hundred fifty, sorry two thousand six hundred fifty हो जाएगा। इधर बचा आपका टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो इधर हमेशा याद रखना है दो अंक होना चाहिए, एक अंक दो अंक ज़्यादा है तो इधर चला जाएगा तो two six five two two five, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे मैं दे रहा हूँ आपको, उसको सॉल्व कीजिए। जैसे मैं दे रहा हूँ आपको सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका स्क्वायर क्या होगा, आप लोग निकाल के बताइए जल्दी फास्ट। सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर क्या होगा, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर क्या होगा। चलिए सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो है किसके नज़दीक में है तो हमारा कहेंगे तो सिक्स हंड्रेड का बेस हो जाएगा हमारा सिक्स हंड्रेड, बेस क्या हो जाएगा सिक्स हंड्रेड। तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से है तो ट्वेंटी फाइव से कितना अधिक, सिक्स हंड्रेड से कितना अधिक है तो ट्वेंटी फाइव, तो एक बार ट्वेंटी फाइव प्लस करना है, एक बार माइनस ट्वेंटी फाइव करना है, एक बार प्लस ट्वेंटी फाइव एक बार माइनस ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी का स्क्वायर होता है six hundred twenty five. Six hundred twenty five में से क्या करेंगे, एक बार ट्वेंटी फाइव को ऐड करेंगे तो six hundred fifty multiply six hundred twenty five में एक बार ट्वेंटी फाइव को माइनस करेंगे तो हो जाएगा हमारा सिक्स हंड्रेड। अब बट्टे में सिक्स का मल्टीप्लाई देना है, बट्टे में सॉरी हंड्रेड का डिवाइड करना है, हंड्रेड से डिवाइड देना है। हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड को काटेंगे तो आएगा सिक्स। अब क्या करना है, मल्टीप्लाई सिक्स हंड्रेड फिफ्टी से सिक्सटी में मल्टीप्लाई करना है, तो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी से सिक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या होगा, जल्दी सिक्स हंड्रेड फिफ्टी से सिक्स में डिवाइड कर मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा हमारा थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड। उसके बाद इधर बचा आपका सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। इधर हमेशा क्या होना चाहिए, डब दो ही अंक होना चाहिए, थ्री तीन अंक है तो सिक्स आ जाएगा, इधर एड हो जाएगा तो three hundred nine zero six twenty five, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे जानते हैं, कोई भी अंक है जैसे सेवन हंड्रेड है, सेवन हंड्रेड फोर्टीन है, इसका क्या होगा, सेवन हंड्रेड फोर्टीन है, उसका राइट आंसर क्या होगा, चलिए जल्दी फास्ट बताइए। और किसी प्रकार का समझने में दिक्कत हो तो हमको कमेंट कीजिए। चलिए सेवन हंड्रेड फोर्टीन है तो सबसे पहले क्या करना है, सेवन हंड्रेड फोर्टीन जो है किसके नज़दीक में है, तो सेवन हंड्रेड के नज़दीक में है। सेवन हंड्रेड से कितना अधिक है, तो फोर्टीन अधिक है, तो एक बार फोर्टीन प्लस करना है, एक बार फोर्टीन को माइनस करना है। चलिए फोर्टीन फोर्टीन का स्क्वायर क्या होता है, फोर्टीन का स्क्वायर क्या होगा, फोर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा आपका one hundred ninety six, one hundred ninety six. उसके बाद क्या करना है, फोर्टीन से कितना अधिक है, फोर्टीन, सेवन हंड्रेड से फोर्टीन अधिक है, तो क्या करेंगे, सेवन हंड्रेड फोर्टीन में फोर्टीन ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट। अब मल्टीप्लाई एक बार सेवन हंड्रेड फोर्टीन में से फोर्टीन को माइनस करेंगे तो सेवन हंड्रेड। अब बट्टे में क्या करना है आपको, हंड्रेड का डिवाइड देना है, हंड्रेड का क्या करना है, बट्टे में आपको हंड्रेड से डिवाइड देना है। कैसे, चलिए आप आंसर निकालिए, आंसर निकालिए क्या होगा। हम्म। चलिए आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। चलिए क्या करेंगे, सबसे पहले 100 से 700 को काटेंगे तो क्या होगा, सेवन होगा। 107 से क्या करेंगे, सेवन को काटेंगे, 700 को काटेंगे तो क्या होगा, सेवन होगा। अब क्या करना है, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट से सेवन में मल्टीप्लाई करना है तो कितना होगा, एट सेवन जा होगा फिफ्टी सिक्स का सिक्स बचा फाइव, टू सेवन जा फोर्टीन और फाइव नाइनटीन का और नाइन बचा वन, सेवन सेवन जा फोर्टीन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और वन हो जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी नाइन्टी सिक्स, इधर बचा वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। अब क्या करना है, इधर डबल अंक है तो क्या करना है, एक हमारा इधर आ जाएगा तो फिफ्टी नाइन्टी सेवन और नाइन्टी सिक्स, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे जानते हैं, जैसे eight hundred five, eight hundred five का राइट आंसर क्या होगा, स्क्वायर क्या होगा, आप लोग बताइए। 805 का स्क्वायर क्या होगा, एट हंड्रेड फाइव का स्क्वायर क्या होगा, जल्दी निकालिए फास्ट। 805 है तो क्या है 805 जो है किसके नज़दीक में है, 805 जो है 800 के नज़दीक में है, 800 के नज़दीक में, 800 से कितना अधिक है तो 5, तो 5 का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। एट हंड्रेड फाइव से फाइव को स्क्वायर किया तो एट हंड्रेड कितना होगा ट्वेंटी फाइव। उसके बाद 800 से कितना अधिक है तो 5 अधिक है, एक बार 5 प्लस करना है, एक बार 5 को माइनस कर, 800 से पाँच फाइव पाँच अधिक है तो 800 में एक बार क्या करेंगे 5 को ऐड करेंगे तो एट हंड्रेड हंड्रेड टेन हो जाएगा मल्टीप्लाई। 800 में से 805 में से एक बार 5 को माइनस करेंगे तो हमारा हो जाएगा 800। अब बट्टे में डिवाइड करना है हमको 100 का, कितना का, 100 का। 100 से 8 को माइनस किए तो हो गया, डिवाइड मल्टीप्लाई डिवाइड किए तो 8। अब बट्टे में क्या करना है, वो 810 से 8 में मल्टीप्लाई करना है तो हमारा क्या हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा आंसर, 810 से 8 में मल्टीप्लाई करना है तो हो जाएगा 6480, इधर है 25, तो इसको पूरा लिख देंगे सिक्स फोर एट जीरो और ट्वेंटी एट जीरो और ट्वेंटी फाइव, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बताइए, 910 का, 910 का स्क्वायर क्या होगा, चलिए मैं देख रहा हूँ 910 का स्क्वायर क्या होगा, आप लोगों को बताना 910 का स्क्वायर क्या होगा। इजी स्टेप कैसे आप समझे बताइए। 910 जो है किसके नज़दीक में है, तो 900 के नज़दीक में है। 900 से कितना अधिक है तो 10 अधिक है, तो एक बार 10 को प्लस करना है, एक बार 10 को माइनस करना है। तो क्या करना है, 10 टेन जा होता है 100, 900 के क्या करना है, 900 में 10, 910 में एक बार 10 को ऐड करेंगे तो 920 या मल्टीप्लाई, 910 में एक बार 10 को माइनस करेंगे तो 900 बट्टे में 100 का डिवाइड करना है। चलिए आंसर बताइए, अब आप लोग आंसर बताइए क्या होगा, जल्दी फास्ट। करना कुछ नहीं है, क्या करना है, 100 से 900 कटेगा कितना से, 9 से। अब 920 से 9 का मल्टीप्लाई कर देना है तो कितना होगा, 920 से नाइन, नाइन का मल्टीप्लाई कर देना है, कितना होगा, तो आपका हो जाएगा 8280। अब इधर हो गया आपका 100, तो इधर हमेशा क्या अंक होना चाहिए, दो अंक होना चाहिए, डबल अंक है तो एक अंक इधर आ जाएगा, 8281, इधर बचा 0, यही आपका राइट आंसर है। चलिए आगे बताइए, 965, 965 का राइट आंसर क्या होगा, 965 का स्क्वायर क्या होगा, आप लोग बताइए जल्दी फास्ट।
965 का स्क्वायर क्या होगा? चलिए 965 जो है किसके नज़दीक है? 900 के नज़दीक है। 900 से कितना अधिक है? 65 अधिक है। 900 से कितना अधिक है? 65 अधिक है। कैसे करेंगे जल्दी बताइए। चलिए मैं दूसरा तरीका बता रहा हूँ। 965 है, 5 से कितना, 5 का है, कैसे करेंगे जल्दी बताइए। 965 का स्क्वायर क्या होगा? 965 का स्क्वायर क्या होगा जल्दी बताइए फास्ट। चलिए 5 का स्क्वायर हो जाता है कितना? 25। 5 का स्क्वायर होता है 25। उसके बाद 965 है तो 965 900 से कितना अधिक है? एक बार प्लस 65, एक बार माइनस 65, एक बार plus 65 minus 65। 965 में 65 जोड़ेंगे कितना होगा? 965 में 65 जोड़ेंगे कितना होगा? होगा टेन थर्टी, टेन थर्टी। अब मल्टीप्लाई में आपका हो जाएगा क्या? 965 में माइनस करेंगे तो 900। अब बट्टे में क्या हो जाएगा? वन वन हंड्रेड से आपको डिवाइड देना है, हमेशा 100 से ही आपको डिवाइड देना है। 100 से 900 काटेंगे तो 9। अब चलिए इसको ऐड कर दीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए, 9 से 0 में मल्टीप्लाई किए तो 0, 9 से 3 में किए तो 27 का 2 बचा, कैरी 1 कैरी 2, तो यहाँ बचा 2, 9 1 जा 9, इधर आ गया आपका 25, 25 आ गया तो 9 2 7 0 और 25, यही आपका राइट आंसर हो गया, यही आपका राइट आंसर हो गया। चलिए आगे बताइए आपका, चलिए मैं दे रहा हूँ अभी का आपको सी डब्ल्यू दे रहा हूँ ninety two hundred thirty five. चलिए वो छोड़िए, 215 का स्क्वायर क्या होगा आप लोग बताइए। 215 का स्क्वायर क्या होगा? फास्ट, 215 का स्क्वायर क्या होगा? चलिए आप लोग जल्दी बताइए फास्ट। चलिए 215 किस नज़दीक है? 200 के नज़दीक है, कितना अधिक है? तो एक बार प्लस फिफ्टीन अधिक है, पंद्रह अधिक है, तो पंद्रह प्लस करना है, एक बार पंद्रह माइनस करना है, एक बार पंद्रह को प्लस करना है, एक बार पंद्रह माइनस करना है। तो 215, 15 का स्क्वायर होता है 225। इधर क्या करना है, एक बार ऐड करेंगे तो टू हंड्रेड क्या हो जाएगा, सॉरी 230। और मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा, एक बार क्या करेंगे 250 में से 15 माइनस करेंगे तो 200, इधर बचा आपका 100 से डिवाइड करना है, 100 से 200 को डिवाइड करेंगे तो बचा 2, 230 से 2 में डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा 460, 460 इधर बचा 225। इधर हमेशा दो अंक होना चाहिए, दो अंक है तीन अंक है तो एक अंक इधर आ जाएगा, तो 462 और 25, यही आपका राइट आंसर है। चलिए आगे देखिए, one hundred, one hundred twenty five, twenty five का स्क्वायर क्या होगा?
125 का स्क्वायर क्या होगा? चलिए जल्दी फास्ट बताइए आप लोग। 125 किसके नज़दीक है? 100 के नज़दीक है। 25 है 25 कितना अधिक? 100 से कितना अधिक है? 25 अधिक है। तो एक बार प्लस 25 एक बार माइनस 25 25 का स्क्वायर जो होता है, क्या होता है? 25 का स्क्वायर होता है 625 625 इधर बचा 125 में एक बार 25 ऐड करेंगे तो हो जाएगा 150 मल्टीप्लाई। 125 में एक बार 25 माइनस करेंगे तो हो जाएगा 100 अब बट्टे में 100 से हमको डिवाइड करना है। 100 से 101 से खत्म, इधर बचा 150 इधर बचा 625 625 ये जो है क्या इधर हमेशा दो अंक होना चाहिए, एक आ जाएगा इधर तो 156 या 25 यही आपका राइट आंसर है, यही आपका राइट आंसर है। चलिए आगे आप लोग बताइए, आगे आप लोगों का बताना है, जैसे 100 110 का स्क्वायर, 230 का स्क्वायर क्या होगा? चलिए जल्दी कमेंट कीजिए आप लोग। 110 और 230 का स्क्वायर क्या होगा? चलिए जल्दी फास्ट। 110 और 230 का स्क्वायर क्या होगा? 110 किसके नज़दीक में है? 110 जो कहोगे तो 110 किसके नज़दीक में है? 100 के नज़दीक में है। 110 जो है किसके नज़दीक में है? 100 के नज़दीक में है। तो 110 110 100 से कितना अधिक है? 10 अधिक है। तो एक बार प्लस 10, एक बार माइनस 10। 10 का स्क्वायर होता है 100, 100, वो 10 का स्क्वायर होता है 100। 110 में 10 माइनस प्लस करेंगे तो 120, मल्टीप्लाई 110 में से 10 माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा? 100 बट्टे में डिवाइड करना है 100 से, 100 से 100 खत्म, 1 से एक से खत्म हुआ, बचा इधर 120, इधर बचा 100, तो इधर का 1 जो है इधर चला जाएगा, 121 और डबल जीरो, यही आपका राइट आंसर होगा। चलिए आगे, 230 का स्क्वायर क्या होगा? 230 का स्क्वायर क्या होगा? 230 है किसके नज़दीक में है? 230 जो है किसके नज़दीक में है? ना 200 के नज़दीक में है। कितना अधिक है 200 से? 30 अधिक है। एक बार 30 को प्लस करना है, 30 को माइनस करना है। 30 का स्क्वायर क्या होता है? 900 होता है, तो 900 इधर लिख देंगे। कितना? 230 में अगर 30 को ऐड करेंगे तो 260, एक बार 230 में क्या करेंगे? 30, 30 को माइनस करेंगे तो हो जाएगा 200। इधर बचा आपका 100 से डिवाइड करना है, 100 से डिवाइड किए 200 को तो बचा 2, 100 से 200 को डिवाइड किए तो बचा 2, 2 से आप 260 से 2 में डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा?
टू हंड्रेड सिक्सटी से टू में डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे, क्या होगा? फाइव हंड्रेड क्या हो जाएगा? ट्वेंटी इधर बचा नाइन हंड्रेड, इधर हमेशा दो अंक होना चाहिए तो नाइन इधर आ जाएगा, तो फाइव ट्वेंटी क्या हो जाएगा, sorry five twenty nine double zero, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। इससे भी आगे जानना है तो चलिए जानते हैं। अगर किसी संख्या के किसी नंबर के लास्ट में पाँच हो, अगर किसी नंबर संख्या के लास्ट में क्या हो, पाँच हो, फाइव हो, तो उसका स्क्वायर कैसे निकालेंगे? जैसे हो गया आपका फिफ्टीन हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, थर्टी फाइव हो गया, फोर्टी फाइव हो गया, सिक्सटी फाइव हो गया, वन हंड्रेड फिफ्टीन हो गया, ये सब का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे? इस सब का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे? ऐसे ही वीडियो को हम क्या करेंगे, चलिए आपको आगे भी अगले वीडियो में बता बताएंगे। ऐसे जिसके लास्ट में ऐसे नंबर जिसके लास्ट में फाइव है उसका स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे आपको हम अगले वीडियो बताएंगे।